नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर अगर आपका pan card आपके aadhar card से लिंक नहीं होगा 31 मार्च 2021 से पहले, तो ऐसे में यहाँ पर जो है आपका pan card बंद हो जाएगा, आपका aadhar card बंद हो जाएगा। एंड यहाँ पर देखिए आपको सात हज़ार रुपये तक का एक फ़ाइन भी लग जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सच बात है। अगर आपका यहाँ पर pan card aadhar card से लिंक नहीं होता है 31 मार्च से पहले, तब आपको ये जुर्माना देना होगा। दोस्तों यहाँ पर इस जुर्माने से बचने के लिए आपको यहाँ पर सिंपली अपने pan card को aadhar card से लिंक करना होगा। दोस्तों यहाँ पर आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे यहाँ पर आप अपने pan card को अपने aadhar card से लिंक कर सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर आपका pan card आपके aadhar card से ऑलरेडी लिंक है तो आपको यहाँ पर पता ही नहीं है कि आपका यहाँ पर pan card aadhar card से लिंक है या नहीं, तो वो भी आप कैसे चेक कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस यहाँ पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर वीडियो में सबसे पहले आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वेबसाइट का लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उस लिंक पर टैप करना है। जैसे ही आप लिंक पर टैप करते हैं, आपके सामने यहाँ पर income tax India e filing dot G O V dot in यानी कि इनकम टैक्स का यहाँ पर गवर्नमेंट वेबसाइट ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपको एक कट का निशान देखने के लिए मिलेगा। इस कट के निशान पर आपको सिंपली टैप करना है। एंड यहाँ पर आप देखिए सबसे साइड में अगर देखेंगे लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा लिंक आधार का। तो दोस्तों सिंपली आप लोगों को यहाँ पर लिंक आधार वाले ऑप्शन पर टैप करना है। जैसे ही आप इस पर टैप करते हैं, आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर देखिए आपको बहुत से ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। PAN, Aadhaar number, name as per Aadhaar, I have only year of birth in Aadhaar card. तो यहाँ पर देखिए अब आपको क्या करना है वो मैं समझा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर इंटर करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन में आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर जो आपके aadhar card पर आपका नाम है वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर देखिए aadhar card ये जो बर्थ वाला दिखा रहा है इस पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे की तरफ I agree to validate my Aadhaar detail with U I D A I, यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि आप यू आई डी ए आई को कंसर्न कर रहे हैं कि मेरा ये जो aadhar card है वो pan card से मुझे लिंक करना है। तो यहाँ पर आपको इसे भी एग्री देना है। एग्री देने के बाद देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ कैप्चा कोड आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर जो भी आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, अगर वो बड़े लेटर में है तो बड़े लेटर में लिखना है, स्मॉल लेटर में है तो स्मॉल लेटर में आपको इंटर करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको लिंक आधार वाले ऑप्शन पे टैप करना है। अगर आप यहाँ पर देखिए कैप्चा कोड इंटर नहीं कर सकते तो आप यहाँ पर रिक्वेस्ट ओटीपी भी कर सकते हैं, बट यहाँ पर कैप्चा कोड को इंटर करना ज़्यादा इजी होता है। एंड उसके बाद आप जैसे ही लिंक आधार पर टैप करते हैं आपका यहाँ पर pan card आपके aadhar card से सिंपली ऐड हो जाता है। अब मान लीजिए आपका यहाँ पर pan card आपके aadhar card से लिंक है तो यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक रेड कलर में मैसेज देखने के लिए मिलेगा जहाँ लिखा होगा कि आपका यहाँ पर ऑलरेडी लिंक है। एंड यहाँ पर अगर आपका लिंक नहीं होगा तो आपको ग्रीन कलर में मैसेज देखने के लिए मिलेगा कि आपका यहाँ पर लिंक कर दिया गया है। एंड यहाँ पर मान लीजिए आपका लिंक हो गया है तो आप उसे कैसे चेक कर सकते हैं, तो जिसके लिए यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ क्लिक here का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा जो कि ब्लिंक हो रहा होगा। तो आपको सिंपली उस क्लिक here वाले ऑप्शन पर टैप करना है। टैप करके यहाँ पर देखिए आपको अपना पैन नंबर इंटर करना है सिंपली। एंड यहाँ पर नीचे की तरफ आधार नंबर इंटर करना है। इतना करके आप यहाँ पर व्यू लिंक आधार स्टेटस देख सकते हैं कि लिंक हो गया है या नहीं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।